Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, बहुत से लोग ये पूछते हैं कि हमारा ट्विन हमारी लाइफ में आता क्यों है। विशेषकर ट्विन का आपकी लाइफ में आना आपकी अवेकनिंग और आपको आपके उद्देश्य से जोड़ने के लिए है, और वो आपकी तीव्र इच्छा के आधार पर ही आपके जीवन में भेजा गया है। लेकिन आपका ट्विन अलग-अलग परिस्थितियों में आता है, जिनमें कुछ लोग सिंगल हैं और कुछ अलग-अलग पार्टनर के साथ वैवाहिक जीवन व्यतीत कर रहे हैं। अब यदि आपका ट्विन ऐसे समय में आए जब आप किसी सोलमेट के साथ हैं, आपका एक वैवाहिक जीवन चल रहा है, आप अपनी ज़िंदगी में खुश हैं, आपका परिवार है, बच्चे हैं, और ऐसे में आपका ट्विन आए तो उसके बाद क्या होगा? ट्विन के आने से आपके जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन होता है। ट्विन वो है जो आपकी सुप्त भावनाओं को जागृत कर देता है। उसके आने से आपके सोए हुए अरमान जाग उठते हैं, डिज़ायर्स जाग उठते हैं। यदि आप प्यार में नहीं हैं, प्यार नहीं करते, तो भी आप में प्यार की भावना आ जाएगी। यदि आप में लस्ट नहीं है तो भी वो भावना आएगी, क्योंकि ट्विन वो है जो आपका एक आईना है। जब आप उसके सामने आते हैं तो आप स्वयं को देखते हैं और उसके द्वारा आप अपने भीतर में दबी हुई उन भावनाओं को देखते हैं। ट्विन वही है जो इन सारी दबी हुई भावनाओं को बाहर निकाल देता है। तो जब आपकी लाइफ में आपका ट्विन आता है, और विशेषकर जो मैरिड ट्विन है, जो अपने अपने पार्टनर के साथ हैं, तो वो बड़े धर्म संकट में पड़ जाते हैं, क्योंकि एक ओर उनकी फैमिली लाइफ है, परिवार, पति पत्नी, बच्चे, और दूसरी ओर ट्विन है। पर ट्विन का प्रेम जो है वो उन्हें बहुत ज़्यादा आकर्षित करता है, क्योंकि इसमें एक चुंबकीय आकर्षण होता है। इस आकर्षण से आप अलग हो ही नहीं सकते। चौबीसों घंटे वो दिमाग में उसकी यादें घूमती रहती है। तो ऐसी स्थिति में वो क्या करे?
तो वो हमेशा यही सोचता है कि आखिर हमारा रीयूनियन कैसे होगा। और इस twin flame journey में यदि हम अपने अपने पार्टनर के साथ हैं तो हमारे ट्विन के साथ रीयूनियन का योग कैसे बनेगा। तो आज मैं कुछ ऐसी बातें आपको बता रही हूँ जिसे आपको जानने की ज़रूरत है। इस twin flame journey में हर एक का अपना अपना अनुभव होता है, सिचुएशन अलग-अलग होते हैं। भले ही इस जर्नी के जो स्टेजेस हैं वो एक समान हो, लेकिन उनका अनुभव, उनका अपने पार्टनर के साथ रीयूनियन का डिवाइन टाइम अलग-अलग होता है। लेकिन ये निर्भर करता है आप पर कि आप खुद पर कैसा काम करते हैं। जितना काम आप खुद पर करेंगे, खुद को हील करेंगे, बैलेंस करेंगे, उस आधार पे आपका आपके ट्विन के साथ रीयूनियन होता है। अब आप ये कहेंगे कि ये रीयूनियन कैसे होता है। विशेषकर रीयूनियन का अर्थ अगर हम समझें तो ये शादी नहीं है। विशेषकर शादी जैसा शब्द यहाँ महत्व रखता ही नहीं, क्योंकि twin flame journey बहुत ऊपर की एक दिव्य जर्नी है, ईश्वर की जर्नी है, जहाँ पर सोल टू सोल कनेक्शन चलता है और यहाँ पर सोल का एक होना ये ज़रूरी है। इस जर्नी में ट्विन एक या दोनों ही अलग-अलग पार्टनर के साथ वैवाहिक जीवन में हैं तो ये उनका कर्मा अकाउंट है और इस कर्मा अकाउंट को क्लियर करना ही पड़ता है। अब ऐसे समय में आपकी लाइफ में यदि ट्विन आ जाए तो क्या करें? इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने वैवाहिक जीवन में एक सामंजस्य बनाए रखें, प्रेम, शांति से, निष्ठा के साथ और ईमानदारी से, एक मर्यादा को रखते हुए अपने इस जर्नी को पूरा करना है, क्योंकि ट्विन के साथ आपका सोल कनेक्शन है, लेकिन आपके पार्टनर, उनके साथ जो आपकी शादी हुई है, यहाँ पर आपको कभी भी उन्हें हर्ट नहीं करना है अपनी बातों से, अपने व्यवहार से, क्योंकि यदि आपकी बातों से उन्हें दुख होता है तो यहाँ पर भी एक कर्मा क्रिएट होता है। अब यहाँ पर कुछ लोग कहेंगे कि हमारे पार्टनर कार्मिक हैं, जो हमें परेशान करते हैं या जिसकी वजह से हम बहुत दुखी हैं। तो यहाँ पर अलग-अलग लोगों की अलग-अलग सिचुएशन होती है। कुछ लोगों के जो हस्बैंड या वाइफ हैं वो एक सोलमेट की तरह हैं, मतलब वो उनको सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं, उनको प्यार करते हैं, उनकी वजह से उनको कोई परेशानी नहीं होती। ये भी उनका एक सौभाग्य है कि पिछले जन्म में उन्होंने कुछ अच्छा काम किया होगा, इसलिए ऐसे सोलमेट उनको मिले। अब जो लोग बोलते हैं कि हमारा पार्टनर कार्मिक है, जो हम पर हाथ उठाता है या हमें परेशान करता है, तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि आपको अपने भीतर अपनी शिव शक्ति को बैलेंस करने की ज़रूरत है। क्योंकि कुछ मामलों में ये देखा गया है कि यदि आपके भीतर आपका inner D M D F Shiv Shakti unbalance है तो उसका प्रभाव बाहर दिखाई देगा, सब कुछ अनबैलेंस रहेगा। न तो आपके ट्विन के साथ आपका अच्छा संबंध रहेगा और न ही आपके हस्बैंड या वाइफ के साथ। इसका मतलब है कि आपकी शिव शक्ति ही अनबैलेंस है और यदि आपने उसे बैलेंस कर लिया तो चाहे वो आपका ट्विन हो या आपके हस्बैंड या वाइफ, उनके साथ आपका संबंध बहुत ही प्रेमपूर्ण हो जाएगा। क्योंकि कुछ बातों में मैंने ये देखा कि जो डीएफ ये कहते थे कि हमारे हस्बैंड कार्मिक की तरह व्यवहार करते हैं, जब उन्होंने सेवन चक्र मेडिटेशन किया तो उनके भीतर जो बदलाव हुआ, परिवर्तन हुआ, उसका इफेक्ट उनके हस्बैंड पर भी पड़ा। और उन्होंने कुछ दिनों के बाद बताया कि जिनकी बातों से हम परेशान रहते थे, आज वो हमें इतनी अच्छी रीति से समझने लगे हैं और बहुत ही प्रेमपूर्ण संबंध है हमारे बीच। तो यहाँ पर एक शांतिपूर्ण स्थिति में आ जाना, ये किस बात पर निर्भर करता है? ये निर्भर करता है आपके ऊपर कि आप अपने भीतर कैसा काम करते हैं। यदि बाहर की बातें अव्यवस्थित है, इसका मतलब है कि आपके भीतर अनबैलेंस है, आपकी शिव शक्ति अनबैलेंस है और उसे ही बैलेंस करने की ज़रूरत है। जहाँ तक आप कार्मिक के विषय में बोलते हैं कि हमारे हस्बैंड या वाइफ कार्मिक है, उनसे नहीं बनती, तो यहाँ पर मैंने कल ही अपने वीडियो में कार्मिक के विषय में बताया था कि ये आपकी एक मानसिक स्थिति है। यदि आप लो वाइब्रेशन में हैं, आपकी कुंडलिनी राइज नहीं हो रही है, आपका शिव शक्ति अनबैलेंस है, तो निश्चित ही आपके साथ रहने वाले लोगों के साथ आपकी अनबन रहेगी, उनके साथ नहीं बनेगी। लेकिन कार्मिक के विषय में अगर मैं एक बात कहूँ कि आपके लाइफ में ट्रू ट्विन भी आते हैं और फॉल्स ट्विन भी आते हैं, लेकिन फॉल्स ट्विन तभी आते हैं जब आप लो वाइब्रेशन में रहकर उन्हें अपनी ओर आकर्षित करते हैं। हालांकि उनकी वजह से भी आप ट्रिगर होते हैं, लेकिन आपकी ग्रोथ कभी भी नहीं होती। लेकिन जब आपकी लाइफ में ट्रू ट्विन आता है तो फॉल्स ट्विन हमेशा के लिए चला जाता है, क्योंकि ट्रू ट्विन के आने से ही आप अपने बंधनों से मुक्त होते हैं। तो यदि आपका कोई कर्मा अकाउंट है और आप कुछ ऐसी परिस्थितियों में फंसे हुए हैं जहां पर आपके डाइवोर्स केस चल रहे हैं, वहां से निकल नहीं पा रहे हैं, और यदि आपका ट्रू ट्विन आता है तो आपकी जो भी परेशानी या समस्या है वो क्लियर हो जाएगी, आपका वो कर्मा बंधन क्लियर हो जाएगा। ये एक स्थिति है। दूसरी स्थिति ये है कि आप अपने पार्टनर के साथ हैं, आपका ट्विन भी आपकी लाइफ में है, अब दोनों के साथ आपको सामंजस्य और संतुलन लाना है रिश्तों में, तो क्या करें? तो क्या आप बैठकर वेट करें कि आपका कर्मा अकाउंट कब क्लियर होगा? जी नहीं। आप यदि ये सोचें कि क्या हमारा कर्मा अकाउंट यदि है तो क्या हमारे ट्विन के साथ हमारा रीयूनियन कभी नहीं हो सकता, तो ये बात भी गलत है, क्योंकि रीयूनियन होते हैं और हर परिस्थिति में होते हैं, चाहे वो सिंगल हो या मैरिड, कोई भी रीयूनियन को पा सकता है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि उसने अपने आप पर कितना काम किया है। और विशेषकर जिनका अपना एक कर्मा अकाउंट है, जो अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ हैं, वो यदि अपने ट्विन के साथ एक harmonious union में आना चाहते हैं तो उन्हें अपने भीतर ऐसा काम करना पड़ेगा कि वो जल्द से जल्द एक पीसफुली सिचुएशन में आ सके, क्योंकि उस वक्त आपको बाहर की ओर नहीं देखना है, आपको अपने भीतर देखना है। और जितना काम आप खुद पर करेंगे उस आधार पे आपको रिजल्ट मिलता है। कुछ लोग ये पूछते हैं कि रीयूनियन का अर्थ क्या है, क्या इसका अर्थ शादी है? तो मैं एक बार फिर से बता दूं कि शादी शब्द बहुत छोटा है इस जर्नी के लिए, क्योंकि शादी मैटर नहीं करता। ये सोल टू सोल कनेक्शन की जर्नी है, ये एक दिव्य जर्नी है, ईश्वर को पाने की जर्नी है, और यहाँ पर आपकी आत्मा एक होती है।
शारीरिकता के स्तर से जब आप ऊपर उठते हैं तो आत्मिकता तक पहुंचते हैं और वहाँ पर जब आपकी आत्मा एक साथ मर्ज होती है तो आपको एक दिव्य अनुभव होता है। आप उस उद्देश्य तक पहुंचते हैं जिसके लिए डिवाइन ने आपको भेजा है और वहाँ पर जो आपका रीयूनियन होता है वो परमानेंटली harmonious union होता है, जहाँ पर आप दोनों सेम एनर्जी, फ्रिक्वेंसी व वाइब्रेशन के होते हैं। जिस प्रकार कुछ लोग कहते हैं कि हमारा हमारे ट्विन से रीयूनियन हो गया, लेकिन कुछ समय के बाद फुल मून, न्यू मून में आप अनबैलेंस हो जाते हैं, आप लोगों के बीच में एक रनर चेजर का गेम शुरू हो जाता है, या फिर ईगो इशू आते हैं, या फिर वाद विवाद झगड़े हो रहे हैं, आपका ट्विन आपको ट्रिगर कर रहा है, तो ये परमानेंटली harmonious reunion नहीं है। रीयूनियन वो होता है जब आप एक दूसरे से मिलते हैं, चाहे कितने समय के बाद मिले, लेकिन आप दोनों ही एक पीसफुली सिचुएशन में होते हैं, क्योंकि दोनों ही उस जगह से निकल कर आ रहे हैं जहां पर आपका अपना अपना एक अनुभव है और उसके बाद आप दोनों अपने अनुभव को एक साथ बांटते हैं, चाहे खुशी के हो या दुख के। लेकिन उस वक्त आप में फिजिकली नीड नहीं होती, वो आकर्षण होता है, लेकिन एक ऐसा प्रेम होता है जो दिव्य प्रेम होता है। उस वक्त आप स्पिरिचुअल बातें करते हैं, सोल पर्पस के विषय में बातें करते हैं, क्योंकि आप दोनों की चेतना आगे बढ़ चुकी है। और ऐसे में जब आप अपने सोल पर्पस के विषय में बातें करते हैं तो आप योजनाएं बनाते हैं कि आप अपने अपने क्षेत्र में रहकर कार्य करें या दोनों एक साथ जुड़कर एक पर्पस पे काम करें, ये आपकी चॉइस होती है। लेकिन उस वक्त आप दोनों ही प्योर हो चुके होते हैं और ये वही डिवाइन टाइम है जब आप अपने पर्पस पे आते हैं और उसे पूरा करते हैं, क्योंकि डिवाइन इसी बात को चाहते हैं कि आप दोनों ही जागृत होकर रीयूनियन में आए और उस सोल पर्पस को करें जिसके लिए उन्होंने आपको यहाँ भेजा है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप अपने पार्टनर के साथ संबंध विच्छेद कर ले और उसके बाद आपके ट्विन के साथ आपका यूनियन हो, आप सोल पर्पस करें। देखिए, ये स्थिति ऐसी है कि यदि आपने खुद को शांत कर लिया, खुद के भीतर इतना काम किया कि आप बैलेंस हो गए, कंप्लीट हो गए, तो आपके बाहर की सारी परिस्थितियाँ बैलेंस हो जाती है, फिर वो आपके ट्विन हो या आपके पार्टनर। तो ऐसे में आप अपने पार्टनर के साथ एक harmonious union में रह सकते हैं और उसके साथ अपने ट्विन के साथ मिलकर भी अपना सोल पर्पस अदा कर सकते हैं।
तो ये एक harmonious union की स्थिति है और हर एक ट्विन को इस स्थिति तक पहुंचने की बहुत ज़रूरत है। अब आप ये कहेंगे कि सोल पर्पस क्या होता है? सोल पर्पस वो होता है जो आपकी आत्मा का उद्देश्य है और ये तभी पता चलता है जब आपकी आत्मा जागृत हो जाती है और ये हर एक का अलग-अलग होता है और ये वो काम है जिसके द्वारा आप मदर अर्थ को सर्व करते हैं, चाहे गरीब या ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करना, पशु पक्षियों या पर्यावरण के लिए कार्य करना, इसके द्वारा आप मदर अर्थ को सर्व करते हैं। तो जब आपके मन में ये भाव आए कि आप कोई वृद्धाश्रम, अनाथ आश्रम या कोई एनजीओ खोलना चाहते हैं, उस पर काम करना चाहते हैं एक साथ, या पशु पक्षियों का कोई शेल्टर जिसमें उनकी मदद हो सके, उनकी सेवा हो सके, या पर्यावरण से जुड़ी हुई बातें, तो इसके द्वारा आप डायरेक्ट मदर अर्थ को सर्व करते हैं और यही वो सोल पर्पस है जिसके लिए आप आए हैं। और ये आप अपने ट्विन के साथ मिलकर एक साथ भी कर सकते हैं या अलग-अलग क्षेत्र में भी कर सकते हैं। अब इस twin flame journey का सबसे महत्वपूर्ण और रहस्यमयी बात मैं आपको बता रही हूँ। इस जर्नी में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है खुद के साथ जुड़ना, अपने भीतर अपने साथ जुड़ना। यदि आप खुद से ही नहीं जुड़े हैं तो आप अपने ट्विन के साथ रहकर भी अलग रहेंगे। और ऐसी बातें देखी गई है बहुत से मैरिड ट्विन जो अपने ट्विन के साथ वैवाहिक जीवन में हैं, लेकिन आज उनके बीच सेपरेशन चल रहा है, विवाद चल रहे हैं, उनकी बन नहीं रही। क्यों? क्योंकि वो खुद से अलग हो चुके हैं, उन्होंने inner work छोड़ दिया और इसकी वजह से उनकी शिव शक्ति अनबैलेंस हो गई। याद रखिए, आपके भीतर शिव शक्ति का बैलेंस रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके अंदर ये बैलेंसिंग है तो चाहे आपका ट्विन आपके साथ रहे या कहीं और रहे, आप उनके साथ जुड़े रहेंगे, आप एक साथ कनेक्ट रहेंगे। इसीलिए शादी यहाँ मैटर नहीं करता, क्योंकि आप यदि एक साथ हैं और अपने भीतर ही खुद से अलग हैं तो आपके ट्विन के साथ एक अलगाव की स्थिति रहेगी। लेकिन यदि आप खुद से जुड़े हैं तो आपका ट्विन कहीं भी चला जाए, आप उनके साथ कनेक्ट रहेंगे। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है खुद से जुड़ना, अपनी शिव शक्ति को बैलेंस करना, तभी आप अपने ट्विन के साथ एक परमानेंटली harmonious union में आ पाएंगे। मैंने खुद से जुड़ने की बात क्यों कही? क्योंकि आपका ट्विन आपका आईना है, वो आपके ही भीतर है। जब आप खुद से जुड़ते हैं तो उससे जुड़ते हैं और आपका harmonious union बना रहता है, चाहे आप सिंगल हो या मैरिड ट्विन। रीयूनियन सबका होता है, लेकिन ये निर्भर करता है आप पर कि आप खुद पर कैसा काम करते हैं। जितना आप खुद पर काम करेंगे, खुद को हील करेंगे, बैलेंस करेंगे, कंप्लीट करेंगे, उसी आधार पर आपको आपके ट्विन के साथ एक बहुत ही सुंदर परमानेंटली harmonious union मिलेगा और इसके द्वारा आप अपने सोल पर्पस पर आकर मदर अर्थ को सर्व करेंगे। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।